अगर आपकी भी गर्दन बहुत जादा गर्मी और पसीने की वज़े से काली हो रही है, और आप चाहते हैं कि बहुत ही अच्छे से वह clean, साफ हो जाए, एक्शलिए दोस्तों, यह जो काली गर्दन होती है, इसमें बहुत जादा tanning वगरा के समस्या होती है, tanning जम जाता है प पर आप ज़रू ट्राइ करिएगा कुछी दिन में रिजल्ट अच्छे मिलेंगे इसको बनाने के लिए आपको चाहिए होगा इक कटोरी में एक चमच दही एक चमच चावल का आटा और आधा चमच यहां पर आड़ कर सकते हैं बेकिंग सोडा और फिर इसमें आड़ कर दीज आधा जो है ना कटावा नेंबू कर रहे से इसके अंदर डाल दीजिए और बहुत ही अच्छे से इन सभी चीजों को मिक्स कर दीजिए बहुत यह पावरफुल रिमेडी होती है रगलर इस्तमाल करने से मतलब वीक में आप इसको दो बार यूस कीजिए गा ना तो रिजल् पर यहां पर जोनक गर्दन पर अच्छे से लगा ली हूँ लगा करके इसको मैंने लगबक 10-15 मेंटक अच्छे से छोड़ दिया था और इसके बाद यहां पर मैं नेबू को छिल्का की मदद से काफी अच्छे से हलका हलका हाथों से स्क्रब करते हैं इसको अच्छे से ट्राइज जरूर करिएगा बहुत इफेक्टिव है वीडियो असलोगा हो तो लाइक कीजिए कमेंच कीजिए मिलते नेक्स टुट्यू में बाबाई गर्मी और बहुत ज़्यादा पसीने की वज़े से हाथों में पैरों में बहुत ज़्यादा टैनिंग की समस्या होने लगती है दोस्तों पैर एक्दम से काले काले देखने लगते हैं तो आज कर यह बहुत ही पावरफूल मैजिकल यह डियावाई है इससे आपके जो धूल मिट्टी है टैनिंग है वो एकदम से क्लीन होगा पैर एकदम से खूब सुरत और बहुत ही ज़्यादा सुन्दर हो जाएगा ट्राई ज़रूर करिएगा बहुत इफेक्टिव आज का यह मैच कलने उसका है तो कैसे इसको बनाना है आपको इस पैक को बनाने के लिए आपक को दो चमच और उसके बाद यहाँ पर आड कर सकते हैं टमाटर का एक चमच पल्प और उसके सासात आप चाहें तो निम्बू भी यहाँ पर आड कर सकते हैं सबी चीजे बहुत बढ़िया रिमेडी है आपके टैनिंग को हटाना आपके जो पैर हाथ में मैल जम जाती है वो सही दिखने लगता है तो अगर आप रेगलर वे में इसको क्लीन करते होगे इस तरीके कर डियावे लगा कर के मसाज करते होगे कुशी दिन में जो है दोस्तों बहुत ही बढ़िया एफेक्ट दिखेगा तो मैं इस तरीके से इसको लगा करके रोजाना कुछ दिर मिनिट मस करती हूं फिर 10 में छोड़ देती हूं ऐसा नहीं कि मैं कहरे हूं कि एक पार में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा रेगलर इस्तमाल किजिए आपको फरक दिखेगा लगाते लगाते आपको कुछी दिनों में पैर हाथ एकदम से खुपसरुत और बहुत ही अच् करिएगा तो आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा ट्राइ कीजिए और आपको इसको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को जादा जादा लाइक कीजिए थैंक्स वाचिंग